राजधानी पटना में कई सौ कैमरा लगा है। अगर आपने गलती भी थोड़ी सी कर दी तो हजारों का चालान कटता है, लेकिन नीतीश कुमार बिना सीट बेल्ट लगाए अपनी गाड़ी से पूरा पटना घूमते हैं, पटना में लगातार घूमते हैं, बड़े-बड़े अधिकारी उनसे मिलते हैं, फिर वापस मुख्यमंत्री गाड़ी में बैठते हैं और बिना सीट बेल्ट लगाए पूरी की पूरी राजधानी में चक्कर काटते हैं। लेकिन किसी की हिम्मत नहीं होती कि कोई अधिकारी जाकर उनको कह सके कि हुजूर आप सीट बेल्ट लगा लीजिए। और जो प्रावधान है उसके मुताबिक अगर मुख्यमंत्री ने सीट बेल्ट नहीं लगाया तो इतनी हिम्मत अधिकारियों के पास नहीं है कि उनका चालान काट सके। अब मुख्यमंत्री के सीट बेल्ट ना पहनने को लेकर इतनी चर्चा क्यों? तो इसके दो अलग-अलग कारण हैं। पहला कारण राजनीतिक और दूसरा कारण यह है कि अगर नीतीश कुमार बतौर मुख्यमंत्री जनता को यह दिखाएंगे कि हम सीट बेल्ट नहीं पहनते, हम तो गाड़ी में ऐसे ही चलते हैं, तो जो लोग उनको अपने रोल मॉडल के रूप में समझते होंगे उनके ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा। और आगे इसी पर बातचीत करेंगे कि वाकई में सारा का सारा नियम जनता के लिए क्यों? क्या नीतीश कुमार को टोकने की, उनको सलाह देने की हिम्मत, हिमाकत उनके किसी आईएएस आईपीएस में नहीं है? बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। यह वीडियो रोडवेज ऐप के द्वारा प्रायोजित है। रोडवेज बिहार का एक ऐसा स्टार्टअप है जो आपको वन वे टैक्सी राइड और कार पुलिंग की सुविधा बेहद ही कम पैसों में उपलब्ध कराता है। वन वे टैक्सी राइड का मतलब कि अगर आप रोडवेज की टैक्सी से कहीं भी जाते हैं तो सिर्फ एक तरफ का किराया लगेगा जो कि बेहद सस्ता होगा। तो अगर रोडवेज के साथ यात्रा का आनंद लेना चाहते हैं तो अभी प्ले स्टोर पर जाइए, वहां पर रोडवेज नाम का ऐप होगा, उसे डाउनलोड कीजिए और यात्रा का आनंद लीजिए। अब वापस आते हैं हम अपने खबर पर। सबसे पहले आप इन दो अलग-अलग तस्वीरों को देखिए। नीतीश कुमार गाड़ी में बैठकर मुस्कुराते हुए आगे बढ़ रहे हैं। अब यह वीडियो सबसे खास बात कि आईपीआरडी की तरफ से ही शेयर किया जाता है, मतलब कि जो सरकारी विभाग है, सरकारी कहिए कि आप Twitter का हैंडल है, उससे शेयर किया जाता है। और वीडियो शेयर होता है तब लोग सवाल उठाना शुरू करते हैं कि मुख्यमंत्री तो सीट बेल्ट नहीं पहने हुए हैं। और अगर कोई आम आदमी होता, या आपको हमें याद दिला दे कि बागेश्वर धाम वाले महाराज महाराज होते, धीरेन्द्र शास्त्री होते, तब क्या होता? मतलब कि उनका खोज खोज कर, ढूंढ ढूंढ कर चालान काटा जाता है। लेकिन जब मुख्यमंत्री वही काम करते हैं, वही नियम तोड़ते हैं, तो किसी की हिमाकत नहीं होती कि वो एक बार जाकर टोक सके।
अब इसके बारे में कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार राजधानी पटना में एनआईटी घाट का दीदार करने जा रहे थे, वहां पर देखने जा रहे थे। अब होता क्या है कि रास्ते में कई जगह नीतीश कुमार अधिकारियों से मिलते हैं, जुलते हैं, अधिकारी उनका स्वागत करते हैं हाथ मिलाकर, फूल माला देकर, और नीतीश कुमार को एक सलाह देने की कि अब सीट बेल्ट लगा लीजिए, इतनी हिमाकत कोई नहीं दिखाता। अब दूसरी बात, पूरी पटना में एक प्रकार से कैमरों का जाल बिछ चुका है, हर चौक चौराहे पर कैमरा लग चुका है, मतलब कि ऑटोमेटिक चालान कट जाता है। लेकिन नीतीश कुमार की गाड़ी का चालान कटा है, इसको लेकर कोई खबर नहीं, और मुख्यमंत्री की गाड़ी का चालान काट दिया जाए, शायद इतनी हिम्मत भी कोई ना जुटा पाए। लेकिन फिलहाल नीतीश कुमार के बिना सीट बेल्ट लगाकर राजधानी पटना में गाड़ी से घूमते हुए पूरा का पूरा वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है। लोग सवाल पूछ रहे हैं कि क्या लोकतंत्र में जो नीतीश कुमार है या कोई भी नेता है वो राजा है जिसके ऊपर कोई नियम कानून लागू नहीं होता, वो जो मन करे वो करे, उसको कोई टोकने की हिमाकत नहीं दिखा सकता। फिलहाल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सीट बेल्ट नहीं लगाया। अब आप इनके जगह पर एक बार अपने आप को रख कर देखिए कि अगर आप ऐसा कर रहे होते तो आपके साथ क्या होता। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी और जानकारी आएगी सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। कैमरे से विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।